Hello friends, welcome back to EduHub online classes. मैं हूं जयंत। तो दोस्तों, पटवारी भर्ती से रिलेटेड एक अपडेट आया है जो मैं आपके साथ शेयर करना चाहूँगा। अपडेट ये है फ्रेंड्स कि पटवारी भर्ती में नॉमिनाइजेशन की मांग को लेकर चयन बोर्ड के अध्यक्ष को सौंपा गया है ज्ञापन। तो देखो फ्रेंड्स, ये जो एग्ज़ाम हुआ था आपका पटवार, ये आपके 23 और 24 को दो दो शिफ्टों के अंदर यानी कि चार शिफ्ट के अंदर ये एग्ज़ाम आपका जो है संपन्न कराया गया था बोर्ड के द्वारा। और जब ये एग्ज़ाम चालू हो रहा था तब जो है हरिप्रसाद जी का, जो कि हमारे राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हैं, उनका खुद ही का ये कहना था कि नॉमिनलाइजेशन पर अगर हम बात करेंगे तो हम बाद में बात करेंगे, पहले हम इसके ऊपर डिस्कशन नहीं करेंगे। ठीक है, इनका कहना था कि जैसे रिजल्ट बने, एग्जाम एक बार हो जाए, उसके बाद हम देखेंगे कि नॉमिनलाइजेशन हमें करना है या नहीं करना है। तो दोस्तों बात ये थी कि 23 और 24 तारीख को जो एग्ज़ाम हुए ना चार शिफ्टों के अंदर, तो उसमें बहुत सारे अभ्यर्थियों से मेरी बात हुई है। सब पेपर को एनालिसिस करने के बाद मैं आपको कह रहा हूँ कि ऑलमोस्ट चारों जो एग्ज़ाम हुए हैं वो ऑलमोस्ट सेम थे। हाँ, लेकिन एक फ़ायदा और या एक बेनिफिट ज़रूर है, जिनका एग्ज़ाम 23 तारीख को हुआ है उनका एग्ज़ाम कंपैरेटिवली 24 तारीख से इजी था। ये मैंने आपको मेरे पहले वीडियो में भी बता रखा है। और अभी जो सबसे ज़्यादा आपत्तियां लगी है, आपत्तियां भी ट्वेंटी फोर्थ के दोनों जो शिफ्ट थे, फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट, उन दोनों में ही लगी है। तो इससे भी आपको समझ में तो आ ही रहा है ये बात कि जो 24 तारीख का एग्ज़ाम था फर्स्ट और सेकंड शिफ्ट का, वो दोनों थोड़ा टफ था 23 तारीख के बदले। हो ये सकता है, मैं ये नहीं इनकार कर रहा कि एग्जाम का जो पैटर्न फॉलो किया गया था पटवार के लिए, वो चारों एग्जाम का पैटर्न सेम था, लेकिन पेपर का लेवल थोड़ा सा टफ कर दिया गया। अगर आप बोलो क्वेश्चंस के जो लेवल 23 में आए हैं वही 24 में आए हैं, लेकिन थोड़ा सा जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो थोड़े टफ थे ट्वेंटी फोर्थ के। इसी वजह से जो है अब अभ्यर्थी नॉमिनाइजेशन की डिमांड कर रहे हैं। लेकिन इसके ऊपर मुझे संभावना कम लग रही है कि जो हमारे अध्यक्ष हैं हरिप्रसाद शर्मा, वो इस बात को एक्सेप्ट करेंगे या नहीं करेंगे, वो नॉमिनेशन का फॉर्मूला इसके ऊपर अप्लाई करेंगे या नहीं करेंगे। हाँ, हो सकता है नॉमिनेशन अगर नहीं हो रहा है तो कुछ अभ्यर्थियों को नुकसान जरूर हो रहा है, लेकिन हमें सभी अभ्यर्थियों को लेकर चलना है। नॉमिनेशन अगर होता है तो सभी का फायदा होगा, परंतु बोर्ड के अध्यक्ष या बोर्ड अभी डायरेक्टली आपके पटवार का रिजल्ट जो है जारी करने की तैयारी कर रही है।
तो ये नॉमिनेशन वाला जो फंडा है अभी तो बोर्ड के द्वारा नहीं किया जा सकता है। हाँ, अभ्यर्थियों की मांग के ऊपर बोर्ड जरूर एक बार विचार करेगा, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अभी जो है पटवार का सीधा रिजल्ट आपके सामने आने वाला है दिसंबर माह के अंदर। दिसंबर माह के मध्य तक आपका रिजल्ट आ जाएगा। इसी के ऊपर जो है बोर्ड काम कर रहा है। अब मैं आपको दोस्तों बता देता हूं कि क्या होता है नॉमिनाइजेशन। नॉमिनाइजेशन के अंदर ये होता है फ्रेंड्स कि अगर 23 और 24 तारीख के जो चार शिफ्टों के अंदर एग्जाम हुआ है उन सभी के अंदर उन सभी को इक्वल मार्क्स देने की कोशिश की जाती है। रेलवे सेंटर बोर्ड के अंदर जहां पे भी एग्जाम एक पारी से अधिक पारी के अंदर कंडक्ट करवाया जाता है उस केस के अंदर नॉमिनेशन का फॉर्मूला अप्लाई करना बेहद जरूरी होता है। इससे परीक्षा में बहुत ज़्यादा ट्रांसपेरेंसी आती है, इससे अभ्यर्थियों का हौसला बढ़ता है, वो आगे भी जो है शिफ्ट के अंदर एग्जाम देने के लिए तैयार हो जाते हैं दोस्तों। तो ये मामला था जो मैंने आपको एलोबरेट कर दिया, समझा दिया है। आगे पटवार भर्ती से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं आपको हंड्रेड एंड वन परसेंट जो है डिलीवर करने की पूरी कोशिश करूंगा। Thank you friend, have a nice day, bye bye.